नमस्कार दोस्तों, क्विक InsPire यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार सुबह उठकर ये चीजें कभी नहीं देखना चाहिए, वरना सारा जीवन भिखारी ही रहोगे। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में यही बताएंगे कि सुबह उठकर हमें कौन सी चीजें नहीं देखनी चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना होगा और अच्छे से समझना होगा। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबाएं, क्योंकि इसी से आप आगे आने वाले वीडियो आसानी से देख पाएंगे। अब चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, दिन की शुरुआत में जो सामग्री, जीव या व्यक्ति हम देख लेते हैं, हमारा दिन उसी के अनुकूल हो जाता है। अतः दिन का शुभारंभ हमेशा मंगलकारी व्यक्ति, सामग्री, जीव या दृश्य से ही करना चाहिए। दोस्तों, हमारे हाथों में अक्षय ऊर्जा होती है, इसीलिए बिस्तर से उठने के बाद सबसे पहले अपने हाथों को देखना चाहिए और शुभ बात सरल मंत्र बोलना चाहिए। आइए अब जानते हैं कि कौन सी वो बातें हैं जिनसे सुबह सुबह बचाव करना चाहिए। दोस्तों, कुछ लोगों को सुबह उठते ही अपने चेहरे को आईने में देखने की आदत होती है। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। सुबह उठकर परछाई देखने से भी बचना चाहिए, फिर चाहे वह खुद की हो या दूसरों की। छाया देखने पर दुर्भाग्य बना रहता है। छाया देखने से उस मनुष्य में डर, तनाव और भ्रम बढ़ता है। दोस्तों, सुबह सुबह अगर आप किसी कुत्ते को घर के बाहर लड़ाई करते हुए देखते हैं तो इसे अशुभ माना जाता है। दोस्तों, आपको ये भी बता दें कि जानवरों के फोटो भी नहीं देखने चाहिए। कहते हैं इससे दिन भर विवाद और उलझने बनी रहती हैं, इसलिए अपने कमरे में जानवरों के फोटो नहीं लगाना चाहिए। और दोस्तों, सुबह तेल लगे हुए बर्तन देखने से आपका पूरा दिन खराब हो जाता है, इसलिए संभव हो तो रात के समय ऐसी चीजों को दूर रखकर ही सोना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें, सुबह हर प्रकार की अशुभ मानी जाने वाली सामग्री से बचना चाहिए। अखबार में भी सबसे पहले हल्की फुल्की सामग्री वाली खबरें पढ़ना चाहिए। सुबह मोबाइल देखने व सोशल मीडिया पर जाने से भी बचना चाहिए। ना जाने कौन सी नकारात्मकता आपको दिन भर उलझाए रख सकती है। सुबह सुबह ऐसी तस्वीरें देखें जो कि आपके मन में सकारात्मक प्रभाव डालें, जैसे नारियल, शंख, मोर, हंस या फूल, इन सब की तस्वीरों को देखना चाहिए। तो दोस्तों, यही वो चीजें हैं जिनको सुबह देखने से बचना चाहिए, वरना हमारा सारा जीवन दुर्भाग्य के साए में कटता है। आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। comment के माध्यम से वीडियो के बारे में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों में फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों, रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लें, ताकि हर रोज नए वीडियो आप आसानी से देख सकें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। फिर मुलाकात होती है एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।